तो स्वागत आपका एक नाए वीडियो में जिसमें डिस्क्स करेंगे एन आरे सीटी अपडेट दो हजार तेज़ बहुत बड़ी अपडेट आचुकी है एक देश एक परिच्छा जैसा कि आपको इसक्रीन पर दिखाई दे रहा है कि अगले साल से गुरूब बी और शी पद क्या रोगातार मैसेज कर रहे हैं कि क्या डिफेंस में भी लागू होगा और लागू होगा तो कब होगा कैसे होगा क्या क्या बदला है नहीं बदला वह सारक पूरा इसके लिचे करेंगे तो विडियो को फुल वर्ज किजिएगा सब्सक्रीब मत किजीए आपका डाउट बना रहेगा तो फटाफट कर दीजे वीडियो को लाइक और सेर चैनल कर लिजे सब्सक्राइब बैल आइकन के बटन को प्रेस कर लेजिए चले स्टार्ट करते हैं वीडियो को लाइक और सेर जरू कर दीजेका एक पॉस्टिव कमेंट जरूर कर यह ताकि मैं आपको ऐसी समानने योगता परिच्छा सी इटी का आयोजन करेगी केंद्रिया मंत्री जीतेंदर शिंग ने कहा पीम नरेंदर मोदी के नीजी हस्त छेप पर पहली बार हो रही सीटी की इस अनूठी पहल से केंद्रिया नौक्रियों के लिए युवाओ को चुनने में मदद मिलेगी प देंडें सी और यह आपका जो आप एक्जाम दीजहेगा ना यह तीन साल साल सी कि कैसे क्या बाय्य को क genres क्रू दिया गया है तो D जैसी भरतियाब कोई बची ही नहीं है जो भी गुरूप B है और C है डी जैसी कोई भरतियाब नहीं बची है गुरूप D की भरतियों को खतम कर दिया गया है पोजिटीव पालू यहाँ पे आप देख सकते हैं केंद्र के शालाना एक लाख पचीस जार संथिंग लाख रिक्त पदों के लिए पचास से ज़्यादा परिछाय होती है करीब 2.5 करोर आवेदन आते हैं मतलब 2 करोर से ज़्यादा आवेदन आते हैं डाई करोर के आसपास से चैन परकिरियत तक 12-18 महिने लगते हैं के अंदर की गुरूब बी और शी पदों की भरती के लिए सिर्फ एक कॉमन इलिजिबिलिटी टेस्ट सी इटी होगा यहां पर आप देख सकते हैं मतलब की सीधा सीधा यह कहें कि अब जितने मीं गुरूब बी और सी की पदों के लिए आपका एक्जाम करा जाते हैं हर भी वाग अपना अलग अलग एक्जाम कंड़क्ट कराता है कोई को एजेंसी कराती है अब एक ही एजेंसी एन आरे जो है वो आपका एक्जाम कंड़क्ट कराएगी इसमें आपका सारा एक्जाम यहां पर यही कंड़क्ट कराने वाली और इसको कैसे क्या प्रोसेस होने वाल हो मैं पूरा पढ़के आपको बताता हूं राइट चली यहां से पढ़ते हैं ओके थोड़ा सा यहां पे पेसंस रखिएगा चली मैं यहां पर नेशनल रिकूर्ट एजनसी एन आर ए अगले साल से केंद्र के गुरूप बी और सी के पदो के लिए कॉमन इलिजबिलिटी टेस्ट आप पढ़ते रहेगा मैं तो पढ़ी रहा हूँ ओके इससे भरती परिच्छाय सुरू करेगा सुराती मई जून में इस नातकस्तर के कॉमन इलिजबिलिटी टेस्ट CET से हो सकती है यह परिच्छाय देश के 170 जिलों के 1000 से अधिक परिच्छा केंद्रों में होगी कहां कहां होगी? 170 जिलों में, यहां पर आप देख सकते हैं सीधा सीधा लिखा है कि सभी जीलों मुख्याले जो कवर होंगे सीटी स्कोर के अधार पर केंद्र राज्य सरकारे सावजनिक उद्धम मतलब कि प्राइबेट शिर्ट नीजी थिर्ट में भी भरतिया कर सकेगी मतलब हमने तो सिर्फ आपको पता हो लगा जैसे कि मैंने आपक मतलब लिख दिया गया है इतने भी सेंट्रल गवर्मेंट जॉब हैं ओके यहां पर जितने भी स्केंद्र और राज्य सरकार सावजनिक उद्धम मतलब सावजनिक उद्धम जो आपका जो व्यवसाइब अगरा है नीजी छेतर प्राइबेट कंपनिया इसमें भी सीटी खा आपका एक एक्जाम करायी गा जोखी आपके लिए यह तीन वालिड रहेगा और यह स्कोर काडना तीन सल तक वैलने थेना अब चले मैं इसको डिस्कस करूँ सावर्य कर और यह नीचे पढ़ले हम स्को tout attending साल के लिए वैद होगा हर दो बगल अरज का अंकि अबेड़ drinking चैसे साल में दो बार एक्साथ सेम स्केल में आपको थ्यान में रखना होगा और इसके बाद आपका यहां पर रख यहां पर निलम सेलेक्शन कमिशन मतलब कि सिरें यह रख से Cao अलग एंजन्सियों के जरिये होती है एन आर एक के सुत्र के मताबिक मतलब कि जो आपका नेशनल रिकूट्मेंट एजन्सी बना गया उसके मुता सुत्रों के मताबिक सीटी के सलेबस एक्जाम इसकीम फीज नॉर्मलाइजेशन के बारे में 20 सग्य प्रामर्स कमीटी की रिपोर्ट त्यार हो चुकी है इसका पूरा का पूरा जो है ना कमीटी जो बन गया था यह आपका उननीस बीस में ही बना है 2019 बीस में थोरा से डीले इसले हुआ क्योंकि कोरोना बिच में अपक पर तो उसके कारणत होचा डीले हुआ बड़ यह पूरा का पूरा तयार हो चुका है जैसे कि आप यहां पर पढ़ रहे हैं यह कोई भी फेक निउस नहीं होने वाला है नहीं ह एक्जाम कराई जाता ना उसका पूरा का पूरा तयार है कैसे कहां पर कौन कांसर सेंटर रहेगा क्या एक्जाम होगा वह भी आपका अंतीम चरण में ही है राइट एनरे ने रेलवे बोर्ट बैंकिंग संस्तान सेवा चैनायोग से इस संबन में चर्चा सुरू कर दी है प आनि का जो जो हो अलग हогा कि टूर्वल्ट का सी टील अलग होगा है कि राइट कर एक होता है गरीजुका तो से यजुका ऑंप एक्जाम दे सकते हैं इसमें आप इसमें रहेंगे इलिजबल तो उसमें आप इलिजबल रहने वाले हैं और यह चीजे धीरे-धीरे प्राइबट सेक्टर में भी आज आएगा क्यूंकि करने में उससे पहली बार में आईदो को की बहुत बड़ी संख्या को संभालना होगा इसके बाद समीती कमेटी ने जब तक एन आरेस सीटी शुरू नहीं कर रहा कर पारा है तब तक भरती बोर्ट से परिच्छा केंद बढ़ाने के सीफारिस की है अब सीधा सीधा इस पर यह के रेलवे का जो ग्रूब डी का जो बच्चे वेकंसी का इंतजार कर रहे ना उसका वेकंसी इसलिए न के बैठें हैं कि अफिट जो भी बच्चे रेलवे की इंतजार कर रहें कि भरती कब अगले साल ही आने वाला है उसके बाद यह सारा चुछी हो गया है यह सब कुछ त्यार इसके बाद समीतिय ने ग्रेट लेट यह आपको मैंने बता ही दिया सुरू नहीं कर पा रहा है 100-200 किलोमीटर के अंदर आपको यह सेंटर प्रवाइड कराये जाए यहां पर साफ साफ लिखा गया है बैंकिंग भरती अजिंसी से भी कहा गया है कि वह एक बार अपनी शवाल लाग की परिछारती छमता में बढ़ोतरी करे एन आर एक के वरिष्ट अधिकारी के अनुशा करता है तो वह ही प्रोसेस यहां पर दे रखा है तो एक कॉमन टेट से यह गैप कम होगा उधारन के लिए भरती बीते उधारन के लिए बीते पांच बर्सों में रेलवेर रिक्विट्मेंट बोर्ड ने साथ नोटिस के जरिए सी गुरूप के दो लाग 83,747 पदों की रि स्थापना की थी यह 2020 में आपका स्थापना हुआ है और अब जाकर यह पेपर में आ चुका है संसद में भी इस फारीश आ गया है रिपोर्ट पूरा तयार हो चुका है पूरक पूरा इसका प्रोश्रस त्यार हो चुका आप बहुत सारे बच्चे सोचेंगे कि इसमें यह आपका अभी इसमें जैसा कि इसमें आया है नियूज में उस तरीके से बताया जा रहा है तो यह अभी ग्रेजुएट लेवर पर तो मैं ज्यादा तर अगर इसमें अरीजिवल भी किया जाए तो टैन टूएल्ट ग्रेजुएट तीनों आ जाएगा बट इसमें अभी स सबसे पहले तीन ही जो है जैसे कि आपका एससी के जितने एक्जाम होते हैं एससी के सॉरी एससी के जितने आपके एक्जाम होते हैं रेलेवे के जितने एक्जाम होते हैं और बैंकिंग के जितने एक्जाम होते हैं यह तीन एक्जाम को एक साथ मतलब कि एक अभी पहले इस इस एक्जाम से कंड़क्ट करायेगा CET बाकी धीरे-धीरे डिफेंस वगारा में state एक्जाम में भी जैसे कि यहाँचाप सापकर सेक्जाम हो जैसे कि यहांपर आपने कैंदर राजी सरकार सरकारी उद्धम निजी छे तो प्राइबेट सेक्टर में भी यह चीजे लागू हो जाएगी तो सीटी देना सबको परेगा चाहे वो प्राइबेट कंपनी में काम करें या फिर सरकारी में काम करने वाला है सरकारी में जॉब की त्यारी कर रहा है तो सीटी सबको देना अनिवारे हो जाएगा क्यूंकि प्राइबेट कंपनिया भी CET जो कालिफाई करेगा उसी को रखने वाली है तो यह कॉमन इलिजबिली टेस्ट तो यह प्राइबेट में तो धीरे धीरे इंप्ला होगा पहले सबसे पहले SSC रेले बैंकिंग में आने वाला है उसके बाद धी CET लिया जाएगा जो की कॉमन रहेगा तीन साल तक फर्क्तिरी नहीं देना है एक बर क्वालिफाई कर गए तो उसके बाद आप डेक्ट मेंस दे सकते हैं हर साल ओके तीन साल तक तो यह आपके लिए गुड़ नीउस है अफडेट है और बाकि जो भी डिफेंस के बच्चे लागू होता है तो आपको वही सिर्फ क्वारिफाई करना होगा इसमें कुछ अलग प्रोसेस इसका सलेबस भी बहुत जल्द अपडेट हो जाएगा तो मैं आपको सलेबस भी लेकर आऊंगा और यह सारा कुछ मैं टेलिग्राम पर आपको प्राइड करा देता हूं तो वह भी अभी इसमें सलेबस में नहीं चेंज हुआ है बाकी इस साल के अंद तक आपका जरूर ना कोई ना कोई इंफॉर्मेशन मिल जाएगा मतलब सलेबस जो आपका एससी रेलवे बैंकिंग की त्यारी कर रहे उनके लिए सेलेबस चेंज हो जाएगा जो आपका सीई टी का ह है कि एक कॉमन लेबल पर लेके आया जाएगा राइट ओके कॉमन इलिजबिल्टी टेस्ट गेम माध्यम से राइट तो वीडियो को फटाबर लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और कोस्ट गाड़ वाले एरफोर्स वाले अभी परसान नहीं वाले वीडियो के जैन जाबाद बंदे मातरम